पिछली वीडियो में हमने रदरफोर्ड की नाभिकीय परमाणु प्रतिकृति कैसे हुई, इसे देखा। थॉमसन ने ऋण आवेशित कणों को इलेक्ट्रॉन तो धन आवेशित कणों को प्रोटॉन नाम दिया था। रदरफोर्ड के परमाणु प्रतिकृति में क्या त्रुटि थी? वृत्ताकार कक्षा में परिभ्रमण करने वाले विद्युत आवेशित वस्तु की ऊर्जा कम होती जाती है। ऐसा भौतिक शास्त्र का नियम है। यह समस्या ईसवी सन 1913 में नील्स बोर ने स्थायी कक्षा परमाणु नामक प्रतिकृति प्रस्तुत करके हल कर दी थी। इसके महत्वपूर्ण आधार तत्व इस प्रकार से हैं। आधार तत्व क्रमांक एक। परमाणु के नाभि के चारों ओर परिभ्रमण करने वाले इलेक्ट्रॉन नाभि से विशेष दूरी पर होने वाले प्रमुख केंद्रीय वृत्ताकार कक्षाओं में होते हैं। आधार तत्व क्रमांक दो। विशेष कक्षा में इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा स्थिर होती है। आधार तत्व क्रमांक तीन। इलेक्ट्रॉन भीतरी कक्षा से बाहरी कक्षा में छलांग लगाकर आते समय दूरी के बराबर की ऊर्जा अवशोषित करता है और बाहरी कक्षा से भीतरी कक्षा में छलांग लगाकर आते समय दूरी के बराबर की ऊर्जा उत्सर्जित करता है। बोर ने इन कक्षाओं के अर्थात ऊर्जा के कवचों को परमाणु नाभि के सबसे समीप वाले कवच से शुरू करते हुए के एल एम एन नाम दिए। तो कौन सा कवच परमाणु नाभि के सबसे समीप है? के कवच। हम बोर की स्थायी कक्षा परमाणु प्रतिकृति को ऐसे प्रस्तुत कर सकते हैं। आगे जाकर अध्ययन और विकिरणशीलता के साथ प्रयोग करने पर एक और उपपरमाण्विक कण का अनुमान किया गया। उसका संशोधन चैडविक के द्वारा 1932 में किया गया और उसे न्यूट्रॉन नाम दिया गया, जो नाभिक में प्रोटॉन के साथ स्थित था। प्रोटॉन और न्यूट्रॉन को एकत्रित रूप से न्यूक्लियस कहते हैं। तो अब परमाणु के उपपरमाण्विक कणों का अध्ययन हम एक तालिका बनाकर करेंगे। तालिका क्रमांक एक। परमाणु के ऊपर परमाण्विक कणों की विशेषताएँ। परमाण्विक कण का नाम इलेक्ट्रॉन, उसका स्थान परमाणु नाभि के बाहरी भाग में कक्षा में, उस पर आवेश ऋण यानी ऋण एक दशमलव छह गुणा दस का ऋण उन्नीसवा घात सी और द्रव्यमान नौ दशमलव एक गुणा ऋण इकतीसवा घात किलोग्राम हाइड्रोजन परमाणु के वज़न से 1800 गुना कम। परमाणविक कण का नाम प्रोटॉन, उसका स्थान नाभि, उस पर आवेश धन धन एक दशमलव छह गुणा दस का ऋण उन्नीसवा घात सी, उसका द्रव्यमान एक डाल्टन, एक यू बराबर एक दशमलव छियासठ गुणा दस का ऋण सत्ताईसवा घात किलोग्राम केजी। परमाणविक कण का नाम न्यूट्रॉन, उसका स्थान नाभि, उस पर आवेश नहीं होता और उसका द्रव्यमान एक डाल्टन वन यू बराबर एक दशमलव सड़सठ गुणा दस का ऋण सत्ताईसवा घात केजी, करीब करीब प्रोटॉन के बराबर। प्रत्येक कवच में टू एंड टू इस सूत्र से प्राप्त संख्या के बराबर इलेक्ट्रॉन रह सकते हैं, जहाँ n बराबर कक्षा क्रमांक तो हर कवच में अधिकतम कितने इलेक्ट्रॉन रह सकते हैं इसे खोजो। तालिका क्रमांक दो, कवच की अधिकतम क्षमता के अनुसार अधिकतम इलेक्ट्रॉनों की संख्या जो समायोजित हो सकती है। N बराबर एक, कवच के अधिकतम क्षमता के अनुसार अधिकतम इलेक्ट्रॉनों की संख्या 2n घात दो बराबर दो गुणा एक घात दो बराबर दो दो। N बराबर दो, कवच L अधिकतम क्षमता के अनुसार अधिकतम इलेक्ट्रॉनों की संख्या दो एन घात दो बराबर दो गुणा दो घात दो बराबर आठ, यानी आठ। N बराबर तीन, कवच M अधिकतम क्षमता के अनुसार अधिकतम इलेक्ट्रॉन्स की संख्या दो एन घात दो बराबर दो गुणा तीन घात दो बराबर अठारह, यानी अठारह। N बराबर चार, कवच N अधिकतम क्षमता के अनुसार अधिकतम इलेक्ट्रॉन की संख्या दो एन घात दो बराबर दो गुणा चार घात दो बराबर बत्तीस, यानी बत्तीस। तो पहला कवच अधिकतम दो इलेक्ट्रॉन, दूसरा कवच आठ इलेक्ट्रॉन, तीसरा कवच अठारह इलेक्ट्रॉन, चौथा कवच बत्तीस इलेक्ट्रॉन धारण कर सकता है। किंतु यदि दूसरा तीसरा कवच सबसे बाहरी है तो हम केवल अधिकतम आठ इलेक्ट्रॉन, और यदि पहला कवच सबसे बाहरी है तो केवल अधिकतम दो इलेक्ट्रॉन धारण कर सकता है। सारांश, इस वीडियो में हमने बोर ने कैसे रदरफोर्ड की नाभिकीय परमाणु प्रतिकृति को सुधारा ये देखा। हमने आधुनिक परमाणु प्रतिकृति का भी अभ्यास किया। इलेक्ट्रॉन जैसे उपपरमाण्विक कण हाइड्रोजन परमाणु से 1800 गुना हल्के होते हैं। सत्ताईस बटा तेरह ए एल के लिए इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की संख्या ढूंढो। संख्या रूप में उसका इलेक्ट्रॉनिक संरूपण भी लिखो।